हम B.Ed 1st Year के फर्स्ट सेमेस्टर से फर्स्ट सेमेस्टर के यूनिट 1 से लेकर यूनिट 5 तक के सारे क्वेश्चन करेंगे। ये पेपर नंबर 1 होगा जिसका 101 है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? यह कथन डीवी का है। यह कथन किसका है? डीवी का है। चलिए आगे देखते हैं। एडम्स ने शिक्षा को माना है। एडम्स ने शिक्षा को बहुमुखी प्रक्रिया, त्रिमुखी प्रक्रिया, द्विमुखी प्रक्रिया, चतुर्मुखी प्रक्रिया, कौन सा माना है? एडम्स ने शिक्षा को माना है द्विमुखी प्रक्रिया। चलिए आगे। शिक्षा विकास से संबंधित है। शिक्षा विकास से संबंधित है। सेवन ए होगा, आर सेवन आर होगा, एट ए होगा, सिक्स ए होगा, फाइव ए होगा। तो मेरा होगा सेवन ए और सेवन आर होगा।
हम तो नहीं देखे हैं, हम तो जब से आए हैं तब से आपका दर्शन ही दुर्लभ हो गया है।
शिक्षा को
आप कब आए थे?
शिक्षा को द्विमुखी प्रक्रिया न मानकर त्रिमुखी प्रक्रिया मानता है, किसका कथन है? जॉन डूवी का, सर जे एडमसन का, कार्टर we add का, इनमें से कौन सा है? जॉन डूवी का। याद रखिएगा किसका है? जॉन डूवी का। शिक्षा मानव जीवन का अंश है। सामग्री, सामग्री याद रखिए कौन सा? सामग्री। शिक्षा की अवधारणाएँ हैं। शिक्षा की अवधारणाएँ हैं। शिक्षा मुक्ति है, शिक्षा व्यवहार का रूपांतरण है, शिक्षा मार्गदर्शन है, उपयुक्त सभी। क्या होगा? उपयुक्त सभी होगा। शिक्षा के समानार्थी शब्दों का अर्थ है प्रशिक्षण, निर्देशन, शिक्षण, उपयुक्त सभी। शिक्षा के चार का विकास है। मस्तिष्क का विकास, हृदय का विकास, हाथ का विकास, उपयुक्त सभी। शिक्षा द्विमुखी प्रक्रिया न मानकर त्रिमुखी प्रक्रिया मानता है जॉन डूवी, जॉन ड्यूवी ने। शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक की अंतःशक्तियों को बाहर लाया जाता है, किसका कथन है? किसका कथन है?
ये फ्रोवेल का है। किसका है? फ्रोवेल का है। फ्रोवेल का है। विज्ञान को वर्गी वर्गीकृत किया गया है। विज्ञान को वर्गीकृत किया गया है सैद्धांतिक, व्यवहारिक, अ व ब दोनों। सौ आंसर होगा। सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों होगा। विज्ञान की विशेषताएं हैं तथ्यात्मकता, सार्वभौमिकता, व्यवहारिकता, द उपयुक्त सभी होगा। शिक्षा का संकुचित संकुचित अर्थ क्या है? शिक्षा विद्यालय में प्राप्त होने वाला ज्ञान है, ये इसका संकुचित अर्थ हो जाएगा, क्योंकि शिक्षा जन्म से ले जन्म से मृत्यु तक, ये किसमें होगा? जन्म से लेकर मृत्यु तक की प्रक्रिया है, ये आपका व्यापक अर्थ के रूप में हो जाएगा। शिक्षा आंतरिक शक्तियों का बाहर की ओर विकास है, ये शिक्षा का अर्थ हो जाएगा। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन चलते हैं। व्यापक अर्थ में शिक्षा ऐसी प्रक्रिया है जो आजीवन चलती रहती और जीवन के के प्राय प्रत्येक अनुभव से उसके भंडार में वृद्धि होती है। इसका किसका कथन है? प्रोफेसर डम्बेल का। किसका है? डम्बेल का। शिक्षा मानव में निहित दैवी पूर्णता की अभिव्यक्ति है। किसका है? स्वामी विवेकानंद का। यह कथन किसका है? स्वामी विवेकानंद का। लोकतंत्र का मूल मंत्र क्या है? जियो और जीने दो। डेमोक्रेसी शब्द किस भाषा से बना है? ग्रीक। किससे बना है? ग्रीक। शिक्षा का कार्य असहाय प्राणी के, शिक्षा का कार्य असहाय प्राणी के, शिक्षा का कार्य असहाय प्राणी के विकास में सहायता पहुंचाना है ताकि वह सुखी और नैतिक और कुशल मानव बन सके। यह किस विद्वान की परिभाषा है? किस विद्वान की परिभाषा है? जॉन ड्यूवी की है। मानव जीवन के लिए शिक्षा के कार्य क्या है? आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, आवश्यकताओं की पूर्ति, भौतिक समानता की प्राप्ति। उपयुक्त सभी हो जाएगा। बालक का समाजीकरण बा, बालक के समूह में सर्वोत्तम रूप में होता है और बालक दूसरे बालक बालक का सर्वोत्तम शिक्षक होता है। किसका कथन है? जोसेफ च रोसेक। कौन सा होगा? अगला देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा एक समाज की विशेषता नहीं है? तो देखिए इसमें ये आंसर डाउटफुल है, ये टोटल, ठीक है। पारस्परिक जागरूकता और सहयोग और संघर्ष, ये दोनों इसके विशेषताएं हैं। और समानता में भिन्नता और मूर्तता, ये दोनों इसकी विशेषताएं नहीं है। अगर यही समानता में भिन्नता होता और समानता नहीं होता तो ये भी इसकी विशेषताएं होती, तब ये आंसर सही होता। लेकिन क्या है, ये दोनों में से कोई भी सही हो सकता है, इसलिए ये डाउट है। सामाजिक अंतःक्रिया के स्तर होते हैं, तीन स्तर होते हैं, याद रखिएगा। सामाजिक अंतःक्रिया के तीन, व्यक्ति, व्यक्ति से व्यक्ति, व्यक्ति समाज और समाज से समाज, ये तीन होते हैं। शिक्षक को यह, शिक्षक को यह जानना आवश्यक है कि उसे समाज, सामाजिक प्रक्रिया को उन व्यक्तियों को समझा, समझाना चाहिए जो उसे, जो इसे समझने में असमर्थ हो। किसका कथन है? एच गॉर्डन का, एच गॉर्डन का। समाज शब्द का प्रयोग किस संदर्भ में किया गया है? सामाजिक, धार्मिक समुदाय, उपयुक्त सभी। परिवर्तन समाज का नियम है, किसका कथन है? स्पेंसर, एम गिन्सबर्ग, मैकाइवर एवं पेज। ये स्पेंसर का है। समाज, परिवर्तन समाज का नियम है, स्पेंसर। राष्ट्र का गुण उसकी सामाजिक इकाई, राष्ट्र का गुण उसकी सामाजिक इकाइयों का गुण है, अर्थात सामाजिक इकाइयों का सामूहिक जीवन ही राष्ट्र जीवन, राष्ट्रीय जीवन है। यदि ईंधन ही खराब है तो ज्योति कैसे तेज हो सकती है? अर्थात यदि सामाजिक इकाइयाँ निर्बल है तो राष्ट्र कैसे दद्यमान, दद्यमान हो सकता है? किसका कथन है? मैकाइवर और पेज का। किसका कथन है? मैकाइवर एवं पेज। राष्ट्रीय एकता के प्रश्न में जीवन की प्रत्येक वस्तु आ जाती है। शिक्षा का स्थान सबसे ऊपर है और यह, और यही आधारशिला है।
खा के आए हैं।
जवाहरलाल नेहरू। यूनेस्को की स्थापना, यूनेस्को की स्थापना हुई थी किस सन में हुई थी? 1945 में हुई थी। जामेतियन सम्मेलन किस सन में हुआ था? थाईलैंड में हुआ था। जामेतियन सम्मेलन कब हुआ था? 5 से 9 मार्च 1990 में हुआ था। 5 से 9 मार्च 1990 में हुआ था। चलिए आगे देखते हैं।
समाज ने शिक्षा के कार्यों को करने के लिए अनेक विशिष्ट संस्थाओं का विकास किया है। इन्हीं संस्थाओं को शिक्षा के अभिकरण कहा जाता है। शिक्षा के साधनों का अर्थ स्पष्ट करने वाली इस परिभाषा को किसने दिया था? इस परिभाषा को किसने दिया था? हेंडरसन ने, ड्यूवी ने, बी डी भाटिया ने। तो याद रखिएगा कौन दिया था? बी डी भाटिया ने दिया था। सक्रिय अभिकरण में आते हैं, परिवार आता है। निरौपचारिक शिक्षा सुविधाजनक स्थान, समय, विद्यार्थियों के मानसिक स्तर, मनोवैज्ञानिक वृद्धि को ध्यान में रखकर प्रदान की जाती है। किसका कथन है? जे मोहंते, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा आयोग, ब्राउन, इनमें से कोई नहीं। जे मोहंते किसका है? जे मोहंते। औपचारिक शिक्षा की विशेषता नहीं है, विद्यालयों के द्वारा ही प्रदान की जाती है। कृत्रिम, जटिल और अप्राकृतिक होती है, स्वाभाविक होती है। ये स्वाभाविक वाला इसका क्या है, विशेषता नहीं है। चलिए आगे देखते हैं।
कलर रंगे हैं अभी रंग नहीं रहे हैं।
परिवार से हम संबंधों की वह व्यवस्था समझते हैं जो माता पिता और उनकी संतानों के बीच में पाई जाती है। परिभाषा किसकी है? क्लेयर की है। किसकी? क्लेयर की है। आगवर्न तथा निमकॉफ के अनुसार अतीत में परिवार के कितने कार्य थे? सात कार्य थे। किसने विद्यालय को बचपन का घर के नाम से पुकारा है? मॉन्टेसनरी, मॉन्टेसरी, मॉन्टेसरी ने। शैक्षिक इतिहास के सभी स्तरों पर परिवार बालक की शिक्षा का प्रमुख साधन है। किसका कथन है? लॉरी का। समुदाय एक लघुत्तम क्षेत्रीय समूह है। समुदाय की विशेषताएँ हैं, यह मनुष्य का अस्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार का समूह है। समुदाय पारस्परिक विश्वास पर आधारित है। लोगों में लक्ष्यों, आदर्शों, रुचियों एवं उद्देश्यों की समानता रहती है। द राज्य की परिभाषा एक सुसंगठित राजनीतिक समुदाय के रूप में की जा सकती है जिसके साथ एक सरकार होती है जिसे लोगों द्वारा मान्यता मिलता है। यह कथन है। किसका कथन है? याद रखिएगा, कैंडल का। किसका है? कैंडल का। राज्य एक ऐसा संगठन है जो किसी निश्चित भूभाग पर सर्वशक्तिमान सरकार के माध्यम से शासन करता है। यह सामान्य नियमों द्वारा व्यवस्था कायम रखता है। यह विचार है मैकाइबर और पेच का। किसका? मकाइबर और पेच का। राज्य की विशेषताएँ हैं एक भौगोलिक सीमा में आवाह, सरकार जनता द्वारा चुना जाना, नियंत्रण एवं निश्चित आबादी तक। उपयुक्त सभी होगा। अधिगम संगठन के घटक कौन कौन से हैं? व्यवस्थापक चिंतन, मानसिक प्रतिरूप, निजी पूर्णाधिकार, उपयुक्त सभी। स्कूल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? यूनानी, जर्मन, लैटिन, इनमें से कौन सा? तो याद रखिएगा किससे हुआ है? यूनानी। विद्यालय के एक ऐसा विशिष्ट वातावरण है जहाँ जीवन के कुछ गुणों और कुछ विशेष प्रकार की क्रियाओं तथा व्यवसायों की शिक्षा इस उद्देश्यों से दी जाती है कि बालक का विकास वांछित दिशा में हो। यह किसकी परिभाषा है? जॉन ड्यूवी की। प्रभावी विद्यालय की विशेषता है सबल और व्यावसायिक अध्यापक वर्ग, सबल और व्यावसायिक सिद्धांत, सुस्पष्ट सकारात्मक दर्शन। द उपयुक्त सभी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन 2020 की विद्यालय व्यवस्था का प्रारूप है। Five plus three plus three plus four अ होगा। वर्ष सन 2030 तक प्री स्कूल से माध्यमिक स्तर में संकल अनुपात का लक्ष्य है हंड्रेड परसेंट, याद रखिएगा। शिक्षण को प्रभावित प्रभावशाली बनाने के लिए शिक्षक से किन मूल्यों की अपेक्षा की जाती है? मानवीय मूल्य, मानवाधिकार, समयनिष्ठता, उपयुक्त सभी होगा। शिक्षा शिक्षक की छात्रों के प्रति ज़िम्मेदारी है उचित भाषा का प्रयोग, सर्वांगीण विकास, नैतिक मूल्यों का विकास, उपयुक्त सभी होगा। शिक्षा की प्रतिबद्धता है समाज के प्रति, व्यवसाय के प्रति, मानवीय मूल्यों के प्रति, उपयुक्त सभी। प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य है विज्ञान की खोज विधि, बच्चों को उसके प्राकृतिक व सामाजिक पर्यावरण का ज्ञान कराना, सौंदर्य प्रशंसा के प्रति प्रोत्साहित करना, उपयुक्त सभी होगा। प्राथमिक शिक्षा का अर्थ है प्रारंभिक शिक्षा, मुख्य शिक्षा और ब दोनों। छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए राष्ट्रीय शिक्षा योजना सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत की थी? महात्मा गांधी ने प्रस्तुत की थी। छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का निर्देशन प्रारंभ में संविधान की किस धारा में दिया गया है? पैंतालीसवीं।
माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत कितने वर्ष के बालक आते हैं? चौदह से अठारह वर्ष के। राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन 2020 में माध्यमिक शिक्षा कितने वर्ष तक के विद्यार्थियों को दी दी जाएगी? सोलह से अठारह वर्ष। भारत में प्रशासन की दृष्टि से विश्वविद्यालय पाए जाते हैं। केंद्रीय विश्वविद्यालय, राज्यीय विश्वविद्यालय, डीम्ड विश्वविद्यालय, उपयुक्त सभी। उच्च शिक्षण संस्थानों में समाकलन नामांकन अनुपात का लक्ष्य पचास प्रतिशत रखा गया है वर्ष उन्नीस सौ सन दो हज़ार पैंतीस तक। परंपरागत व्यावसायिक शिक्षा किस काल में समाप्त हो गया? मुस्लिम काल, प्राचीन काल, अंग्रेजी काल, आधुनिक काल। मुस्लिम काल। राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन 2020 विद्यालयों में व्यावसायिक शिक्षा किस कक्षा से प्रारंभ होगी? कक्षा छः से, याद रखिएगा। इस तरह हमारे पाँच।